दोस्तों, आप सबका स्वागत स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में होम्योपैथिक पे। मैं आपको शीघ्र पतन यानी कि शीघ्र संखलन, जल्दी निकल जाना वीर्य, कई लोगों को तो योनि में प्रवेश के पहले ही निकल जाता है, कई आलिंगन करते ही निकल जाता है अथवा कईयों को सहलाने मात्र से ही वीर्यपात हो जाता है। अधिकतर ये यौन रोग पुरुषों में होता है और बड़ा एक विकट समस्या हो जाती है। इसके ऊपर मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा कि ये एक यौन रोग है जिसमें दोनों यौन साथियों की इच्छा के विपरीत सेक्स के दौरान पुरुष बहुत जल्दी ऑर्गेज़्म पर पहुंच जाता है, यानी जल्दी संकलित हो जाता है। इस समस्या के कारण ऐसा या तो फोर प्ले के दौरान या लिंग प्रवेश कराने के तुरंत बाद हो सकता है। इसमें एक या दोनों साथियों को यौन संतुष्टि प्राप्त करने में परेशानी हो जाती है। संखलन को रोकने में असमर्थता अन्य लक्षणों जैसे कि आत्मविश्वास में कमी, शर्मिंदगी, तनाव और हताशा आदि को जन्म देती है। ज़्यादातर मामलों में हो सकता है कि संकलन को नियंत्रित करने में असमर्थता किसी जैविक कारण से न पैदा होती हो। हालांकि उपचार के किसी भी अन्य रूप की सिफारिश करने से पहले डॉक्टर इसकी संभावना का पता लगाते हैं। तनाव, चिंता, अवसाद, यौन अनुभवहीनता, कम आत्मसम्मान और शरीर की छवि जैसे मनोवैज्ञानिक कारण शीघ्र संखलन के सबसे आम कारण है। विशेष रूप से सेक्स के संबंधित अतीत के दर्दनाक अनुभव भी शीघ्र संखलन का संकेत देते हैं। अन्य कारणों से भी ये समस्या होती है। मधुमेह, डायबिटीज और प्रोस्टेट रोग, थायराइड की समस्या, नशीली दवाओं का दुरुपयोग, अत्यधिक शराब का सेवन जैसी स्थितियां शामिल है। इन मामलों में शीघ्र संकलन अंतर्निहित चिकित्सा स्थिति के लक्षण के रूप में देखा जा सकता है। शारीरिक चोट, संक्रमण या हार्मोन समस्या भी कारण बनते हैं। शराब की लत जांच के लिए डॉक्टर प्रभावित व्यक्ति के लक्षणों और यौन जीवन के बारे में पूछताछ करते हैं। उनका मेडिकल इतिहास भी लिया जाता है। किसी अंतर्निहित चिकित्सा की संभावना का पता करने के लिए खून की जांच या पेशाब की जांच की सिफारिश की जा सकती है। नक्स वोमिका, एवेना सेटाइवा, सेलिनियम और चाइना जैसे होम्योपैथिक उपचार शीघ्र संखलन के इलाज में बहुत सहायक हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि होम्योपैथिक में शीघ्र संखलन होने पे कौन-कौन सी दवा अच्छा काम करती है। होम्योपैथी किसी भी स्वास्थ्य समस्या की जड़ को ख़त्म करने का प्रयास करती है। इसका उद्देश्य केवल लक्षणों को दबाना नहीं, बल्कि उन्हें पूरी तरह से रोकना या ख़त्म करना है। समय से पहले संकलन के लिए होम्योपैथिक दवाएं किसी व्यक्ति को धीरे-धीरे शारीरिक और मनोवैज्ञानिक कारणों को दूर करने, शक्ति प्रदान करने में मदद करती है। शीघ्र संकलन का इलाज करने के अलावा होम्योपैथिक यौन प्रदर्शन को बढ़ाने में भी हेल्प करती है। पारंपरिक दवाओं के विपरीत होम्योपैथिक उपचार प्रजनन प्रणाली पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं छोड़ता। अब इसकी जो शीघ्र संखलन या शीघ्र पतन या जल्दी वीर्य निकलना की होम्योपैथिक में कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं, व्यक्तिगत लक्षणों के आधार पर शीघ्र संकलन के लिए निम्नलिखित दवाइयाँ खास है। वैसे तो बहुत दवाइयाँ हैं। पहली दवा है एवेना सेटाइवा मदर टिंचर, पंद्रह पंद्रह बूंद दिन में चार बार एक महीना। ये कॉमन ओट यानी कि एक तरह का बीज होता है, घास उससे बनता है। इसके जो लक्षण होते हैं रोगी के, एवेना सेटाइवा वाले रोगी के लक्षण होते हैं मानसिक थकान, ध्यान केंद्रित नहीं कर सकता, लगातार सिर में दर्द, सिर दर्द और नपुंसकता, ये लक्षण होते हैं। कुल मिला के मानसिकता ही ज़्यादा इसमें आती है एवेना सेटाई में। और आज की तारीख के अंदर जो आदमी कोई भी हो, जवान हो, वृद्ध हो, कोई भी हो, वो मानसिक थकावट में रहता ही है कोई ना कोई कारण से। इसलिए एवेना सेटाइवा किसी भी दवा के साथ में प्लस कर देना चाहिए, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी जो दवा एग्नस कॉट्स, ये कोई एक पेड़ से बना हुआ है। तो इसका जो खास लक्षण है एग्नेस कास्टस का, ये विचारों की श्रृंखला को बनाए रखने में कठिनाई, निराशापूर्ण उदासीनता के दौर आना, निराशापूर्ण उदासीनता के दौरे आना, लगातार बार बार पेशाब आना, यौन शक्ति में कमी, छोटा और शिथिल रंग लिंग, इरेक्टाइल डिसफंक्शन इस दोष के लिए अंडकोश छूने पर ठंडे और कठोर लगने लगते हैं, अंडकोशों में दर्द और सूजन, मल त्याग या पेशाब के दौरान लिंग में प्रोस्टेट द्रव का बहना, जननांग क्षेत्र में खुजली, मूत्र मार्ग से पीला स्राव, यौन इच्छा में कमी और कामेच्छा बढ़ाने के उपाय को ढूंढना। इस तरह के जो रोगी होते हैं, जो इसका खास लक्षण है एग्नेस कैट्स का, सबसे पहला खास लक्षण है याददाश्त कम, दूसरा खास लक्षण है यौन शक्ति की कमी, तीसरा जो खास लक्षण है कि लिंग में बिल्कुल शिथिलता, और, और जो लक्षण हैं वो इरेक्टाइल डिसफंक्शन, इसके अलावा अंडकोशों में कठोर होना, उनमें सूजन होना, पेशाब के करते समय प्रोस्टेट द्रव का बहना और खुजली और पेशाब मा-, मार्ग से पीला स्राव निकलना और सेक्स करने के प्रति अरुचि, ये इसका एग्नेस कैट्स के लक्षण हैं। अगली जो दवा है जो शीघ्र पतन को ठीक करती है उसका नाम है बेरेटा कार्बोनिकम। अधिकतर बेरेटा कार्ब तीस पोटेंसी में भी अच्छा काम करती है, दिन में तीन बार, एक दो महीना, और दो सौ में भी अच्छा करती है, हज़ार में भी अच्छा करती है। एक चीज़ का ध्यान रहे, जो कद में छोटे होते हैं, लंबाई जिनकी कम होती है, वो रोगी बेरिटा कार्ब से जल्दी ठीक होते हैं। दूसरा इसका मानसिक जो लक्षण है वो कि इसका रोगी भोंदू होता है, बुरा नहीं माने, कोई ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो, लेकिन वो कोई बात को कहो दस बार तो भी नहीं समझता। इस तरह के लक्षण, कद में छोटापन, तो इसमें और जो लक्षण हैं बेरिटा कार्ब में, वो हैं याददाश्त खोना, यानी कि रोगी को याददाश्त नहीं रहती, आत्मसम्मान कम होना, आत्मविश्वास कम होना, यौन इच्छा में कमी आ जाना और प्रोस्टेट ग्रंथि के बढ़ने से अंडकोश सख्त हो जाते हैं, उस वजह से सेक्स करने में असमर्थ। तो बेरिटा कार्बोनिकम ये तीस पोटेंसी में लंबे समय लेने पे रिजल्ट आएंगे। अगली दवा है चाइना। चाइना एक होम्योपैथिक की सुप्रसिद्ध टॉनिक भी है और सब तरह के बुखारों को ठीक करती है और पेट के सब विकारों को ठीक करके और ये आपकी सेक्स पावर को बढ़ाती है। चाइना, इसके जो लक्षण है उदासीनता और विरक्ति, मतलब एक तो रोगी उदास रहता है, एक विरक्ति पैदा हो जाती है। सेक्स के बारे में बात करते ही वो कोई भजन की बात करने लग जाता है अथवा और इस तरह से एक तरह से विरक्ति का भाव पैदा हो जाता है। इस तरह के आपको बहुत पेशेंट मिलेंगे, उनको चाइना देने से ही उनकी समस्या का समाधान होगा। इसका रोगी चाइना का अचानक रोने लगता है, अचानक अति उत्साह जिसके परिणाम स्वरूप कामों उत्तेजना होती है, शीघ्र पतन के साथ बहुत अधिक कमजोरी और थकावट, ऐसे लक्षण होने पर चाइना लाभ करती है। पीठ में दर्द अगर है तो भी लाभ करेगी। चाइना जो है ये तीस पोटेंसी में सबसे अच्छा काम करती है। अगर लक्षण मिलते हैं तो चाइना तीस पोटेंसी दिन में चार बार एक महीना ले लीजिए, नो साइड इफेक्ट। इससे आपकी कमजोरी दूर होगी और आपकी जो समस्या है वो ठीक होगी। अगली दवा कोनियम मैकुलेटम, ये हमेशा ही 200 पावर में लेनी और जिनको कड़ापन नहीं आता, कड़ापन आने की ये खास दवा है। जिनका लिंग बिल्कुल डिलमिल डुलमिल रहता है और लटकता रहता है, चलने पे हिलता रहता है, तो उनके सख्त करने के लिए, ग्रंथियों को सख्त करने के लिए कोनियम मैकुलेटम बहुत अच्छी दवा है। इसको तीस पोटेंसी में न लेना चाहिए, इसको 200 पोटेंसी में रोज़ाना एक खुराक पंद्रह दिन ले सकते हैं। फिर भी ये दवा ग्रंथियों पे काम करती है।
इसलिए इस दवा को, इसका जो कार्य क्षेत्र है कोनियम का, वो बहुत लंबा है। अगर कोई इसका मिसयूज करे तो कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इसलिए अपने डॉक्टर की एडवाइस करके ही इस दवा का प्रयोग करें। इसके जो खास लक्षण हैं, एक तो अंडकोशों में सूजन होना, अंडकोश की थैली से लिंग की जड़ तक तेज दर्द काटने जैसा होना, यानी अंडकोश की जो थैली है वहाँ से लिंग की जो जड़ है वहाँ तक काटने जैसा दर्द, लिंग में अपर्याप्त इरेक्शन तनाव आना, लिंग में तनाव लाने में असमर्थता, लिंग में तनाव बहुत थोड़े समय के लिए रहना, लिंग में सही तरह से तनाव आने से पहले ही संकलित हो जाना, भावनाओं के आवेग के दौरान प्रोस्टेट तरल का पदार्थ का निकलना, अंडकोशों में कठोरता, नपुंसकता, यौन विचार आना, अत्यधिक अवसाद, चिड़चिड़ापन, बहम और याददाश्ती कमजोर, ये सारे लक्षण कोनियम मैकुलेटम में हैं। अभी मैंने आपको जितनी दवाइयाँ बताई है उनके अंदर सबसे जल्दी रिजल्ट देने वाली दवा ये है। लेकिन मैं एक अनुरोध पहले आपको करता हूँ कि इसको बिल्कुल स्वस्थ आदमी वो ले जिसको और कोई बीमारी सेक्स के अलावा शरीर में न हो। नंबर दो बात, इसको 200 पोटेंसी में ले। नंबर तीन, ये दवा चिकित्सक की देखरेख में लें, आपको लेने का अधिकार नहीं अपने मन से। तो अगर ये दवा 200 पोटेंसी में, मेरा जो अनुभव है, मैंने दो तीन रोगियों को दिया और वो रोगी बिल्कुल स्वस्थ थे, मैंने दिया। इसका मतलब ये नहीं कि आप खरीद के खा लें, ये नहीं, मैं आपको खाली बताता हूँ खूब इसके लक्षण छानबीन करके कि भी इन आदमियों को या इन रोगियों को और कोई प्रॉब्लम नहीं, बिल्कुल स्वस्थ हैं, तब कोनियम मैकुलेटम सिर्फ एक हफ्ते के लिए दिन में तीन खुराक दी। अच्छे अच्छे डॉक्टर देने से घबराते हैं, मैं भी घबराता हूँ। हर होम्योपैथिक को घबराना चाहिए क्योंकि ये कोई मजाक नहीं। होम्योपैथिक चिकित्सा एक ऐसी चिकित्सा है कि जो अपने दिमाग में इस बात को फिट किए बैठे हैं कि इनका कोई साइड नहीं, इफ़ेक्ट नहीं होता, कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। जब भी इच्छा हो, जब दुकान पे चले गए, एक फ़ाइल बनवा ली, दो फ़ाइल बनवा ली, दस दिन खा ली, बीस दिन खा ली, बंद कर दिया, तो वो कभी भी तकलीफ़ के अंदर आ सकते हैं। कम से कम कोनियम मैकुलेटम को बिना चिकित्सक के राय के आप नहीं खाएँगे, और चिकित्सक की राय से अगर आप खाएँगे तो आपकी सारी समस्याओं को ये दवा ठीक करेगी। अगली दवा जो है सेलिनियम, जिसका मैंने कल परसों वीडियो दिया था आपको, बहुत अधिक सोचने के कारण थकावट, अत्यधिक दुख की भावना, निराशा और नींद के अंदर ही वीर्य निकलना, प्रोस्टेट का स्राव निकलना, यौन संभोग के बाद चिड़चिड़ापन आना, यौन शक्ति कम होना, यौन उत्तेजक विचार, पतला और गंधहीन वीर्य, संभोग में संलग्न होने के दौरान स्तंभन खत्म हो जाना, नींद में परेशानी, बहुत जल्दी जाग जाना, न चाहते हुए भी मूत्र बूंद बूंद टपकना, पेशाब करते समय मूत्र मार्ग की जो नोक होती है मूत्र मार्ग की, वहाँ पे दर्द होना, ये इत्यादि लक्षण सेलिनियम के हैं। सेलिनियम का प्रयोग मैंने कल वीडियो बताया था। अगली जो दवा है वो एक बहुत ही होम्योपैथिक में गहरी क्रिया करने वाली दवा है, जिसका नाम है सल्फर। ये सोरादोष को ठीक करती है, सप्लीमेंट बनता है इसका सल्फर से। आयुर्वेद के अंदर गंधक रसायन और कई दवाइयाँ, जो ऐसी कोई भी भस्म नहीं जिसके अंदर गंधक की, सल्फर की कजली न पड़ती हो, न बनती हो। आयुर्वेद में बहुत काम आता है। और होम्योपैथिक में ये जो सल्फर नाम की दवा बनी है, विशेष करके चर्म रोगों में, और इसके अलावा शरीर के बाल से लेके सिर के बाल से लेके <clears throat> पाँव के नाखून तक समस्त शरीर के ऊपर सल्फर का अधिकार है। लेकिन एक खास बात यही है कि सल्फर का रोगी नहाने से डरता है, गंदा रहता है, दो दिन ही साबुन नहीं लगाता, बालों में तेल नहीं डालता। तो इसका मतलब ये नहीं वो कंजूस है, उसके पास पैसे की कमी नहीं, फिर भी दाढ़ी बड़ी हुई है, उसको आलस्य रहता है।
हर तरह से दो दिन से कपड़े जो पहन रहा है वो तीसरे दिन पहन लिया, चलेगा। मोजो, जूतों के मोजे हैं तो पाँच दिन तक पहनता ही रहेगा। तो इन सबसे दूसरे लोग ये अंदाज लगाते हैं कि ये आदमी कंजूस है। नहीं, बिल्कुल कंजूस नहीं, ये सल्फर का रोगी है, सल्फर के लक्षण हैं। जितने पागल हैं वो सल्फर के पागल हैं अधिकतर, क्योंकि सल्फर एक ऐसी दवाई है। तो इस तरह के जो रोगी होते हैं वो रोगी सल्फर से ठीक कभी नहीं होंगे जो रोज दाढ़ी बनाते हैं, रोज कंघी करते हैं, दिन में दस बार आईने में अपनी शक्ल को देखते हैं और तीन बार नहाते हैं, दो बार परफ्यूम लगाते हैं, इतना साफ सफाई रखते हैं। उनको अगर सल्फर दे दिया तो वह नुकसान हो जाएगा। तो इन खास लक्षणों को <clears throat> सल्फर के जो <clears throat> खास लक्षण हैं ये मैंने बताए हैं। और शरीर में जलन होना, खुजली होना, ये साथ में, तो इस क्षेत्र में इनके कुछ दवाइयाँ ऐसी होती है कि उनके मानसिक लक्षण प्रबल माने गए हैं और कुछ दवाइयों के रोग के लक्षणों को प्रबल माना गया। सल, सल्फर जो है इसमें मानसिक लक्षण ज़्यादा काम करेंगे। जो मैंने आपको बता दिया कि सल्फर का रोगी बिल्कुल ऐसे ही रहता है, गंदा, जो मिल गया कपड़े पहन लिया, सड़क पे टोपियां गिनता है, जूते उठा लेता है, इस तरह के पागल। कोई कागज़ का टुकड़ा मिल गया तो बहुत कीमती चीज़ समझ के उसको जेब में रखता है। इस तरह के आपको बहुत पागल मिलेंगे। मेरी बहुत इच्छा करती है मैं कई पागलों के, मैं बीच में रहता हूँ पागलों में, इसलिए मैं आधा पागल हो गया। वो सल्फर के रोगी हैं। जो मेरे सामने जो भोजनालय चलता है गणेश जी के, तो वहाँ बहुत आते हैं। तो उनको अगर कोई होशियार डॉक्टर सल्फर की डोज देना तो उन पागलपन ही खत्म हो जाए, लेकिन उनको कौन देगा? कोई नहीं देगा। सल्फर के अंदर जो भी सेक्स प्रॉब्लम है उसमें जनन अंग जो लिंग है या योनि है जो भी है उनमें खुजली होना, लिंग ठंडा रहना, शिथिल रहना, लिंग में तनाव नहीं आना, पसीने से तर राहत रहना, रात में पसीना आना, नींद में आसानी से थकावट होती है, नींद के दौरान झटके आते हैं। और एक सल्फर का खास जो लक्षण है, सल्फर का रोगी कुत्ते की नींद सोता है। कुत्ते की नींद। अब आप कहेंगे कि मुझे कैसे मालूम कुत्ते की नींद क्या होती है? मैं आपको बताता हूँ। कुत्ते की नींद यानी कि कुत्ता जब सोता है तो जरा सी आहट होते ही आंख खोल लेता है और फिर नींद में दो मिनट बाद आहट होते ही आंख खोल लेता है, फिर नींद में। तो सल्फर का जो पेशेंट है उसको अनिद्रा जो रोग होता है तो जरा सी आंख लगी फिर आंख खुल गई, थोड़ी देर बाद आंख लगी फिर आंख खुल गई, रात भर के अंदर कितने ही कट लगते हैं। वो रोगी सल्फर का है, उसे कुत्ते की नींद की कहा जाता है। खास लक्षण ये, दूसरा गंदा रहना, तीसरा आलसी, चौथा जो सल्फर के पागल हैं वो कागज़ों को चुनते रहते हैं, फटे हुए जूतों को जेब में रख लेते हैं, उनको कीमती चीज़ समझते हैं। सल्फर के अंदर जितने ये मानसिक लक्षण अगर मिलते हों तो सल्फर का यूज करें, अन्यथा इस दवा को छोड़ दें। दोस्तों, एक दवा है जिसका नाम है आयोडियम। आयोडियम भी इसका रोगी चुपचाप रहने में अच्छा महसूस करता है, याददाश्त कम हो जाती है, लगातार उदासी आती है, अंडकोश में सूजन होती है, यौन शक्ति में कमी होती है, थोड़ा सा मेहनत करते ही पसीना आता है, पेट में दर्द, मूड का ठीक नहीं रहना, ये आयोडियम तीस कुछ दिन लेने से दूर हो जाता है। अगली जो दवा है उसका नाम है काली ब्रोमेटम। ये तीस पोटेंसी दिन में तीन बार एक महीना ले सकते हैं। इसके जो खास लक्षण है, मेमोरी खत्म होना, संवेदना धीमी होना, लगातार उनींदापन, अकेले रहने का डर, ये मानसिक रोग हैं। अवसाद और डिप्रेशन, अत्यधिक यौन इच्छाओं के साथ रात में बार बार लिंग में तनाव, नपुंसकता, पीठ में दर्द, असंतुष्ट यौन इच्छा की वजह से घबराहट, किडनी के क्षेत्र में कमर के नीचे दर्द, पेशाब न रोक पाना, रात में बिस्तर गीला करना, पतला और पीले रंग का पेशाब आना। ये दवा बहुत अच्छी है सेक्स पावर के अंदर और इसका इतना साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन काली ब्रोमेटम को तीस पोटेंसी में लें, दिन में तीन बार लें, महीना बीस दिन लें, तो इसमें सेक्स की हर तरह की प्रॉब्लम ठीक होगी। आगे अपने डॉक्टर से एडवाइस कर सकते हैं। अगली जो दवा है, कोई बात नहीं, लाइट चली गई, नुफरलूटियम। नुफरलूटियम मदर टिंचर में अच्छा काम करता है। पंद्रह पंद्रह बूंद दिन में तीन बार आप ले सकते हैं, आधे कप पानी में एक महीना दो महीना, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। इसके जो लक्षण है, यौन इच्छा की अनुपस्थिति, शिथिल अंडकोश, नींद के दौरान पेशाब करते ही वीर्य का निकलना, सामान्य कमजोरी, लिंग के अंतिम सिरे में दर्द, पेशाब का रंग लाल, कमर में दर्द, सुबह पाँच से सात बजे तकलीफ होना, संभोग के बाद पाचन क्रिया कमज़ोर होना, ये इसके लक्षण हैं। अब वैसे बहुत दवाइयाँ हैं, मैं कहाँ तक बोलूँगा क्योंकि फिर वीडियो अपलोड नहीं होगा, इसलिए मैंने कुछ जो और दवाइयाँ हैं वो छोड़ दी, फिर भी काफ़ी बड़ा वीडियो बन गया। अब आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ अंत में कि होम्योपैथिक में लक्षण प्रमुख होते हैं। अगर लक्षण मिलते हैं, एक दवा में तीन लक्षण आपके मिलते हैं, तो वही दवा ले लीजिए, वो आपकी सारी समस्या को ठीक कर देगी। दोस्तों, मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स।